The orange colour of K2Cr2O7 and purple colour of KMnO4 is due to. देखिए एक चीज आ, मैं भाई बहुत बार बता चुका हूँ कि जब भी इनका कलर वलर का कोई भी पूछा आता है डी डी ट्रांजिशन वगैरह, तो एक बात ध्यान रखें, अगर आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो सेंट्रल मेटल एटम का है डी, आ, वो डी वन से डी नाइन में आ रहा है, तो आपका रीजन हो जाएगा कि डी डी ट्रांजिशन की वजह से ये जो कंपाउंड है वो कलर शो करता है। अदरवाइज डी जीरो और डी टेन है अगर, उस केस में आप क्या करते हो कि चार्ज ट्रांसफर की वजह से आपका कलर शो हो रहा है, ठीक है। अब जब चार्ज ट्रांसफर की बात करते हो, जनरली इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो चार्ज होगा वो हमेशा लीगेंड से मेटल की तरफ होता है। कभी-कभी उल्टा दे देते हैं कि मेटल से लीगेंड, तो इसमें लीगेंड से मेटल है, ये आई आई टीज में पूछा जा चुका है पहले। ओके, बस अब इनके सी आर में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लो, तो K2Cr2O7 में आप जब ड्रॉ करते हो तो सी आर का इसमें प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट आ गया, two plus two C R minus eight, fourteen, ठीक है। तो सी आर प्लस सिक्स का हो जाता है electronic configuration three D zero, ठीक है, तो जीरो हो गया, तो चार्ज ट्रांसफर, ठीक है। सिमिलरली अगर आप KMnO4 देखते हो तो इसमें सेंट्रल मेटल में क्या आ जाएगा, प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट, तो सेवन, प्लस, मैं इसका निकाल के दिखाता हूँ जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता, तो KMnO4 क्या है, प्लस वन, ठीक है, प्लस मैग्नीज और ओ फोर क्या है, ओ का माइनस टू, फोर टू जा एट, जीरो, तो एम एन क्या हो गया इसमें प्लस सेवन, ऐसे आता है ना, तो एम एन भी थ्री डी जीरो ही हो गया, तो अगेन ये भी इसी चार्ज ट्रांसफर की वजह से कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, charge transfer in both, option number one will be your final answer.